Hello friend, welcome to my channel green life. मैं आज आपसे शेयर करूँगी विंटर के बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट Lillium से। यह इतना खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड कि मैं आपको दिखा कर बता रही हूँ। देखिए फ्रेंड, यह है बिग साइज़ का फ्लावर और पहली बार मैं अपने गार्डन में इसे ऐड की हूँ। इसकी मैं बल्ब लाई थी थर्टी रुपीज़ के नर्सरी से। जब भी बल्ब लाइएगा फ्रेंड, मैच्योर साइज़ का लाइएगा। जितना मैच्योर साइज़ का बल्ब लीजिएगा उतने ही अच्छी फ्लावरिंग करेगी और जल्दी फ्लावरिंग करेगी। मैं इसे दिसंबर में लाई थी और अभी देखिए फ्रेंड कितनी अच्छी इसकी फ्लावरिंग हो रही है। एक प्लांट में फ्रेंड इसमें एक ही बार फ्लावर होता, दो कलियाँ बनी हुई हैं और दो फ्लावरिंग हो रही है।
देखिए।
इसके बल्ब मल्टीपल होते हैं, एक से अनेक बल्ब आपके हो जाएँगे। इसे अगर बड़े पॉट में लगाइएगा फ्रेंड तो तीन बल्ब एक साथ लगा सकते हैं। मैंने इसे बहुत ही छोटे पॉट में लगाया है फ्रेंड। देखिए ये चॉकलेट का डब्बा है, इसमें लगाई हूँ, इसलिए एक ही बल्ब में लगाई हूँ। और इसका ग्रोथ देखिए कितना अच्छा है। एक सीज़न में एक बल्ब में सिर्फ एक बार ही फ्लावरिंग करता है। जब इसकी फ्लावरिंग खिल जाए फ्रेंड तो इसे शेडी एरिया में रखिएगा, तो यह फ्लावर कम से कम पंद्रह दिनों तक आपके गार्डन में ऐसे ही बना हुआ रहेगा। इसके बहुत सारे कलर होते हैं। मैं फर्स्ट टाइम इसे ग्रो की हूँ, मेरे पास सिर्फ एक ही कलर है। इसमें मार्च तक फ्लावरिंग होती है, उसके बाद ये डोरमेंसी में चला जाता है। उस समय इसके बल्ब को ऐसे ही ऊपर से इतना दूर कटिंग करके इसी में अगर हम छोड़ दें तो अगले साल के लिए यह इसी तरह बना हुआ रहेगा और फिर से फ्लावरिंग इसमें होगा। पानी की बात करें तो फ्रेंड इसमें ओवर वाटरिंग कभी भी नहीं करना चाहिए। कम पानी इसमें ठीक है फ्रेंड, लेकिन अगर इसमें ओवर वाटरिंग करिएगा तो धीरे-धीरे इसके बल्ब ख़राब हो जाएँगे। मिट्टी की बात करें तो इसकी मिट्टी भुरभुरी होनी चाहिए, जिससे कि पानी डालते ही पानी आराम से बाहर निकल जाए। इसमें दो तीन घंटा की धूप ज़रूरी है फ्रेंड। और फर्टिलाइज़र की बात करें तो शुरू में ही मैं इसमें फर्टिलाइज़र डाल के, वर्मी कंपोस्ट सब डाल के इसमें अच्छा से मिट्टी तैयार की थी। और जब इसकी कलियाँ बनने लगे तो मस्टर्ड केक इसमें डाली थी फ्रेंड। और देखिए ग्रोथ कितना अच्छा है। यह बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट होता है फ्रेंड, और एक बल्ब लाने से यह मल्टीपल होके बहुत सारे बल्ब अपने आप तैयार हो जाते हैं। पिछले अगले बार मैं इसे फ्रेंड बड़े पॉट में लगाऊँगी, जिससे कि इसका मल्टीपल होने में ज़्यादा ही सुविधा होगा। फ्रेंड ये था मेरा आज का वीडियो। आपको यह वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching. Happy gardening. Bye bye friend.